नई संसद के उद्घाटन को लेकर पीएम मोदी पर विपक्ष हमलावर है। विपक्ष का कहना है कि नए संसद भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री को नहीं, राष्ट्रपति को करना चाहिए। इसके पीछे विपक्ष का अपना अलग-अलग तर्क है। इसको लेकर विपक्ष की 19 पार्टियों ने एक साझा हस्ताक्षर वाला पत्र भी मीडिया के साथ शेयर किया है, जिसमें उन्होंने तर्क दिए हैं। हालांकि विपक्ष भी नए संसद के उद्घाटन को लेकर दो पक्षों में विभाजित है। एक पक्ष का कहना है कि राष्ट्रपति देश का सर्वोच्च पद है और ये पद दलगत राजनीति से ऊपर है, इसलिए नए संसद भवन का उद्घाटन राष्ट्रपति को ही करना चाहिए। विपक्ष के दूसरे धड़े की दलील है कि संसद का सर्वोच्च लोकसभा स्पीकर होता है, इसलिए उद्घाटन स्पीकर को करना चाहिए। लेकिन हम इस पचड़े में नहीं पड़ते हैं। हम संविधान के जानकारों और देश की तीन केंद्रीय विश्वविद्यालयों के प्रोफेसर से जानते हैं कि आखिर उनकी इस पर क्या राय है, जो संविधान और राज्य व्यवस्था के जानकार हैं। क्या संविधान में इसका जिक्र है कि संसद का उद्घाटन प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या लोकसभा स्पीकर में से किसको करना चाहिए? Quint Hindi ने जेएनयू के राजनीति विज्ञान के प्रोफेसर मनीष दाबड़े, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी बीएचयू के राजनीति विज्ञान के प्रोफेसर रजनी रंजन झा और इलाहाबाद विश्वविद्यालय के राजनीति विज्ञान के प्रोफेसर पंकज कुमार से बात की और इस बारे में जानने की कोशिश की। जब तीनों से पूछा गया कि क्या संविधान में इसका जिक्र है कि संसद का उद्घाटन कौन करेगा, इस सवाल के जवाब में तीनों प्रोफेसर्स ने कहा कि संविधान के किसी भी भाग में ऐसा कोई जिक्र है ही नहीं, तो फिर संसद का उद्घाटन किसको करना चाहिए? जेएनयू के प्रोफेसर मनीष दाबड़े ने Quint Hindi से बातचीत में कहा कि चूंकि संसद सर्वोच्च हाउस है, इसलिए मेरी समझ से प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और लोकसभा स्पीकर तीनों में से कोई भी कर सकता है, क्योंकि ये तीनों ही सर्वोच्च संवैधानिक पद हैं। उन्होंने ये भी कहा कि स्पीकर का पद विधायिका का प्रमुख होता है, प्रधानमंत्री का पद कार्यपालिका का और हेड ऑफ द स्टेट राष्ट्रपति होता है। इन तीनों में से किसी भी नाम पर असहमत होने का कोई सवाल नहीं बनता। हाँ, ये जरूर है कि अगर विपक्ष प्रधानमंत्री को लेकर असहमत है तो उसके पास अपना तर्क है। फिर बीएचयू के प्रोफेसर रजनी रंजन झा ने कहा कि संसद तीन तत्वों से मिलकर बना है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, जिसका जिक्र संविधान में भी है। राष्ट्रपति देश का सर्वोच्च पद है, अगर वह संसद का उद्घाटन करता है तो किसी को परेशानी नहीं होनी चाहिए। वैसे भी राष्ट्रपति का पद दलगत राजनीति से ऊपर होता है। मेरी समझ से प्रधानमंत्री पर भी कोई ऐतराज नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर विपक्ष ऐतराज जता रहा है तो सरकार को इस पर विचार करना चाहिए और कोई बीच का विकल्प निकालना चाहिए, क्योंकि आपका लोकतंत्र कितना मजबूत है वह इससे मापा जाता है कि वहां विपक्ष कितना मजबूत है।
फिर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर पंकज कुमार ने बताया कि हमें समझ नहीं आता कि आखिर विपक्ष विलाप क्यों कर रहा है। भारतीय लोकतंत्र में कार्यपालिका का सर्वोच्च प्रधानमंत्री होता है। अगर वह संसद का उद्घाटन कर रहा है तो विपक्ष को क्या दिक्कत है? जहां तक राष्ट्रपति की बात है तो यह जरूर है कि राष्ट्रपति सर्वोच्च पद है, लेकिन वह भी प्रधानमंत्री और उसके मंत्रिमंडल की सलाह पर ही काम करता है। तो क्या ये मामला संवैधानिक से ज्यादा राजनीतिक मुद्दा बन गया है? इस पर तीनों प्रोफेसर्स ने सहमति जताई। उनका कहना था कि ये राजनीतिक मुद्दा बन चुका है। जेएनयू के प्रोफेसर मनीष दाबड़े ने कहा कि central Vista project PM Modi का ड्रीम प्रोजेक्ट था। अगर वह इसका उद्घाटन कर रहे हैं तो निश्चित रूप से कोई ना कोई इसमें राजनीतिक निहितार्थ छिपा होगा। प्रोफेसर रंजन झा कहते हैं कि कौन नहीं चाहता कि इतिहास में उसका नाम दर्ज ना हो। तो हमने उनसे पूछा कि प्रधानमंत्री के उद्घाटन करने से क्या संदेश जाएगा। इस पर बीएचयू के प्रोफेसर रजनी रंजन झा ने कहा कि मुद्दा ये नहीं है कि प्रधानमंत्री को करना चाहिए या राष्ट्रपति को, दोनों में से कोई भी करे तो किसी को भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि लोकतंत्र के संवैधानिक मूल्यों और लोकतंत्र की मर्यादाओं को आप कैसे आगे बढ़ाते हैं और कैसे पीछे ले जाते हैं, क्योंकि भविष्य में इन्हीं मूल्यों के आधार पर आपका मूल्यांकन होगा कि आपने लोकतंत्र को दलगत राजनीति से ऊपर उठकर कैसे मजबूत करने की कोशिश की थी।